Hello Friends, Welcome back to my channel Friends, आज के वीडियो में हम बात करेंगे भीगे हुए चने खाने के फायदे के बारे में यानि के भीगे हुए चने खाने से हमें क्या-क्या फायदे होते हैं Friends, देशी चना नूट्रियन्स के मामले में बादाम जैसे महेंगे ड्राइ फूट से ज़्यादा फायदे मन्द है भीगे हुए चने में प्रोटीन, फाइबर, मिनरल और विटामीन्स खूब होता है जो कई भीमेवारियों से बचाओ के साथ-साथ हेल्दी रहने में भी हेल्फुल होता है वैसे तो महिला पूरुष दोनों को ही भीगे चने खाने चाहिए लेकिन पूरुषों को तो इसके जबरदस फायदे मिलते हैं जैसे कि मैं आपको बता देता हूँ अब हम इसके अंदर कुछ फायदों के बारे में बते बात करेंगी कि कैसे कैसे यह आपको फायदा पोचाता है सबसे पहले तो यह ताकत और एनरजी का बहुत बड़ा सोर्स होता है यानि कि जो लोग भीगे चने काते हैं वो बहुत ज़्यादा स्ट्रॉंग होते हैं बहुत ज़्यादा हैल्दी होते हैं और उनके अंदर ताकत बहुत ज़्यादा होती है जो कमजोरी अगर आपके शरीर में है किसी तरीके कि आप ठक जाते हैं जल्दी या आपसे बहुत ज़ादा वजन नहीं उठता है और बहुत ज़ादा weakness फील करते हैं हर वक्त तो अगर आप भीगे चने खाते हैं friends रोज सुबा एक मुठी भीगो कर तो friends आपको weakness बिल्कुल भी नहीं होगी और दूसरी चीज़ास के अंदर पज जाएगा और आपको फाइदा भी मिलेगा और पूरोशों के मामले हैं friends तीसरी बात बताता हूँ इससे sperm count बहुत ज़ादा बढ़ता है सुबा मतलब की एक चमच शक्कर के साथ यानि कि चीने के साथ मुठी पर भीगे हुए चने खाने से जो आपका sperm count बढ़ता है यानि कि आपकी जो fertility कभी बढ़ जाते है male fertility उसके बाद हम बात करेंगे urine problems यानि भीगे हुए चने के गुड़ के साथ खाने के बार-बार urine जाने की problem जो है वो ठीक हो जाती है और जो किसी किसी को जो बवासीर और piles रहती है उसमें भी बहुत जादर relief मिलता है उसके बाद friends हम बात करेंगे skin के बारे में भीगे हुए चने खाने सामें skin पर क्या अगर फादे मिलते हैं friends अगर आप भीगे हुए चने रोज सुबा एक मुट्टी खाते हैं तो आपकी skin भी बहुत ज़्यादा healthy हो जाएगी friends उसके बाद friends जिनका वजन कम है उनके लिए भीगे हुए चने के खाने के बहुत से फाइदे हैं उनका वजन तेजी से बढ़ेगा क्योंकि digestion ये ठीक करता है और बहुत ज़्यादा इसके इंदर fiber होता है तो आपका weight भी gain करने में help करता है तो आपका वजन भी काफी तेजी से बरने में help करेगा इसके उपर मैंने video भी बनाई हुई है friends उसके बाद हम बात करते है सरदी जुखाम जैसी जिसको problem होती है सरदी जुखाम की problem बिल्कुल भी नहीं आईगी अगर आप भीगे चने खाते हैं कैसा भी मोसम हो और जो किड्नी की problem होती है किसी किसी के चने में फासफोरस होता है जो हिमोगलोबिन का level बढ़ाता है और किड्नी का extra salt जो है निकालता है उसके बाद हम बत करते हैं जो चने खाते हैं भीगे हुए उनका जो कोलेस्टेल होता है वह कंट्रोल में रहता है यानिकि बहुत ज़्यादा कंट्रोल में रहता है जिससे कि हाट की problem कोई भी आपको नहीं आ सकती है और हाट बहुत ज़्यादा आपका healthy रहेगा उसके बाद फ्रेंट्स यह सूगर को को दूर करता है चैने आयरन का बहुत बड़ा सोर्स है यह खून की कमी को दूर करते हैं और blood purify भी करते हैं यानिकि जो आपकी खून की कमी को पूरा करेगा खून को अगर आपको बहुत सारे benefits मिलेगे और फ्रेंट्स यह आपके खून को भी साफ करता है कुशी भी तरह के टॉक्सिन्स होते हैं बोडी में आपके डाइशन में उनको निकाल देता है और आपको बहुत ज़्यादा है तो इसके तो धेरो फाइदे हैं मैं वीडियो में और भी नहीं बता बहूंगा आपको लेकिन यकीन मानिए इसका कोई भी साइड़ नहीं है अगर आप भीगे च अगर रोज सुबा खाते हैं खाली पेट तो फ्रेंट्स आपको बहुत ही जबर्दफ फाइदे होंगे तो फ्रेंट्स वीडियो पचंद है तो वीडियो को लाइक और शेर जुरू कीज़ेगा चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जुरू प्रेस कर लिएगा थैंकि कर दोजाजा जुरू का वीडियो करमाना खाली श्रव परेस ही जुरू को वीडियो तो कि जुरू झाल शेर लबर का ड़त शेर ग्रीज़े गजए लगर बावत पाली जुरू झाल वीडियो जिए चीछ